इसलिए शुम्महा पुराण में, नर्वदा पुराण में, लिंग पुराण में और इसकंद पुराण में, इन चारों पुराण में एक जैसी बात, एक चे सचरित लिग दिया, कि घर के अंदर यदी कोई शिवलिंग रखे, तो वो नर्वदेश्वर होना चाहिए, क्यों हम जो भगवान को भोग लगाए, वो स्वयम ही पा जाए, उसको कहां बेरागी को दिने गाएंगे, कहां त्यागी को दिने गाएंगे, घर में जो शिवलिंग हो वो नर्वदेश्वर होना चाहिए, हम मंदिर में दीप क्यों लगाते हैं, दिया लगाने का कारण क्या होता है दिया लगाने का केवल एक कारण होता है हम भगवान के मंदिर में प्रकाश करने के लिए दिया नहीं लगाते हम भगवान के मंदिर में उजाला करने के लिए दिया नहीं लगाते शिव महापुराण, पदमपुराण इस इस शिविलिंग पर ये तीन उंगली घुमाई जाए तो इसका फल क्या है तो आप तो लगेगा भगमांचंकर को त्रिपुंद लगाना है आप तो यही सोचोगे ना कि शिवजी को त्रिपुंद लगाया गया पर नहीं शिव महा पुरान की कथा करती है ओम शिव महा पुरान की कथा ये सागर में जो चल रही है इसमें आप अगर विद्धेश्वर सहीता को या पारवती खिंड को निकालोगे या आप इसकंद पुरान का या लिंग पुरान की कथा को उठा कर देखोगे तो उसमें बढ़ना ना जब कोई पुरुष नारी या बच्चा अगर चंदन लेकर गया है अश्तगंद लेकर गया है या जल चणाने के बाद चंदन भी नहीं है अश्तगंद भी नहीं है लाल चंदन भी नहीं है और मात्र उंगली से तीन लाइन पीचता है उसका मतलब त्रिकुंद लगाना नहीं बहुत अच्छे से सावधानी से दुर्वा की इस तरह से जो यह भाग रहते हैं ऐसे साथ भाग दुर्वा के लेना है कितने भाग लेना है साथ साथ भाग दुर्वा के लेकर पांच बेलपत्र के साथ बेलपत्री कितनी होना चाहिए है साथ भाग दुर्वा के लेना है पांच बेलपत्र लेना है और लकुलेश महादेव का नाम लेकर भगवान शिव का इस्मरण करकर चंकर भगवान पर प्रदोश या सोंबर की अस्तम या शिवरात्री के दिन अगवान देव अधिद्य महादेव के शिवलिंग के उपर अपने हिर्दाई की कामना करकर अगवान शिव को समर्पिल करकर बाबा देव अधिद्य महादेव को